आप देख रहे हैं Prime tv और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान अजमानी। तो देखिए, आज भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच जो महामुकाबला चल रहा था उसमें भारत की जो बैटिंग है वो पूरी हो चुकी है। भारत ने 50 ओवर में पहली बार ऐसा worldcup में हुआ जब भारतीय टीम ऑल आउट हो चुकी है और भारतीय टीम ने जीत के लिए 241 रनों का जो टारगेट है वो ऑस्ट्रेलिया को दिया है। अब ऐसे में ये देखना बेहद दिलचस्प होगा कि क्या जीत हासिल करने के लिए जो 241 रनों का टारगेट दिया गया है, क्या ये टारगेट वाकई इतना बड़ा टारगेट है कि ऑस्ट्रेलिया को भी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा? क्योंकि लगातार हम मैच में ये देख रहे थे कि किस तरीके से ऑस्ट्रेलिया की जो गेंदबाजी है वो तो बेहद दमदार थी, लेकिन फील्डिंग भी उनकी काबिल तारीफ थी। जिस तरीके से रोहित शर्मा का कैच लिया गया वो वाकई देखते ही बन रहा था। वैसे में आज की जो शाम है, जो आज का पूरा दारोमदार है वो भारतीय गेंदबाजों के ऊपर पूरी तरीके से टिक गया है। क्योंकि देखिए, अगर हम भारतीय बल्लेबाजी की बात करें तो जितनी अपेक्षाएँ उनसे की गई थी उन्होंने आज शायद उन अपेक्षाओं पर अगर कहा जाए तो वो खरे नहीं उतरे। कोशिश भरपूर की गई, विराट कोहली ने अर्धशतक जड़ा है, केएल राहुल ने अर्धशतक जड़ा है, लेकिन जो उम्मीदें श्रेयस अय्यर और शुभमन गिल से की गई थी कहीं ना कहीं वो उन उम्मीदों पर खरे नहीं उतरे हैं। अब देखिए, बड़े जो कई ऐसे सवाल भी एक इनिंग के बाद उठने लगे हैं कि क्या ये जो टारगेट दिया है इंडिया ने, क्या वाकई जीत के लिए ये टारगेट सफिशिएंट है, और क्या जो आ, इंडियन बल्लेबाजों को जो सामना करना पड़ा है भयानक गेंदबाजी का, क्या यही मुश्किलें ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों के भी सामने आएँगी? क्या आज ये तमाम बड़े सवाल है जिन पर हम एक छोटी सी चर्चा करेंगे, जिसके लिए हमारे साथ स्टूडियो में संजय सिंह क्रिकेट कोच मौजूद है, साथ ही प्रदीप वर्मा कप्तान यूपीपीसीएल टीम के मौजूद है। चर्चा की शुरुआत सबसे पहले करेंगे संजय जी। देखिए, 241 रनों का ये जो टारगेट दिया है टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को, क्या ये जीत हासिल करने के लिए एक बड़ा टारगेट है?
क्रिकेट के लिए, worldcup के लिहाज से तो ये स्कोर उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी विकेट को देखते हुए ये स्कोर ठीक है। जैसे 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 इंडिया के भी बैट्समैनों ने फंस करके, बस इसमें यह है कि शुरू के 10 ओवर जो अगर हमारे पेस बॉलर ने अगर दो तीन विकेट इनके पकड़ लिए तो इनके ऊपर प्रेशर आ गया। अगर ये 10 ओवर अगर ये नहीं आउट कर पाए तो इंडिया के लिए ये मुश्किल हो जाएगा।
हम्म हम्म यानी कि अगर 10 ओवर्स में अगर रोहित शर्मा या क्यों कहे कि इंडियन टीम खुद को संभाल लेती तो शायद ये मैच इतना फंसा हुआ नहीं होता जितना हम सोच रहे हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सही कह रही हैं, लेकिन फिर भी इंडिया ने जब बैटिंग की थी तो 10 ओवर रोहित शर्मा ने अच्छा खेला।
जी
10 ओवर में इंडिया का स्कोर 80 रन थे।
बिल्कुल। हम्म
उसके रोहित के आउट होने के बाद फील्डिंग फैली, फील्डिंग फैलने के बाद फिर बाउंड्रियाँ नहीं आई, क्योंकि रो, रोहित रो, रो ए, क्या को, कोहली और ये राहुल जब खेल रहे थे तो करीब 80-90 गेंदों के बाद एक बाउंड्री आई थी।
बिल्कुल।
क्योंकि विकेट उतना इजी नहीं है जितना लोग समझ रहे हैं कि इंडिया इतनी आसानी से हार जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। इंडिया पूरी अपनी मेहनत करे, अब कैचेस ना छोड़े, क्योंकि ड्यू का फैक्टर है, थोड़ा सा हो सकता है स्पिनरों को उतनी मदद न मिले, क्योंकि गेंद ग्रिप नहीं बन पाएगी।
बिल्कुल। देखिए प्रदीप जी, बिल्कुल ठीक कहा आपने कि एक ये जो धुंध है ये कहीं ना कहीं एक बड़ा फैक्टर हो सकती है, लेकिन देखिए प्रदीप जी, लगातार हम ये जिक्र कर रहे हैं कि जो ये पिच है ये जैसी भारतीय बल्लेबाजों के लिए है ठीक वैसे ही ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों के लिए रहेगी। क्या जितनी परेशानी भारतीय बल्लेबाजों ने झेली है इस बार worldcup के फाइनल में, क्या ऐसी सिचुएशन ऑस्ट्रेलिया के सामने भी हो सकती है क्या प्रदीप जी?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए जो भी पिच है हमारा, जो ये ग्राउंड है, क्योंकि वहाँ का जो पिच है इस समय काफ़ी उखड़ता हुआ, मतलब देखा गया कि काफ़ी पिच उखड़ता हुआ, तो इस समय जैसे इंडिया के साथ में स्थिति हुई है वैसे ही अभी आप देखिएगा ऑस्ट्रेलियन सभी आएंगे। हमारे जो बॉलर्स हैं, मीडियम पेसर्स हैं हमारे, बुमराह हैं, सिराज हैं और जो शमी हैं। अभी बॉल देखिएगा, चूंकि ड्यू का फैक्टर है और उनको देखना है कि कितनी मदद मिल पाएगी मीडियम पेसर्स को। तो शुरुआत के जो दोनों बॉलर्स हैं हमारे जो हैं बुमराह जो कि हमारे इस समय ट्रम्प कार्ड बॉलर हैं और सिराज, इन लोगों को मदद दिलानी होगी हर हालत में।
हम्म।
अगर ये मैच जीतना है तो ये इनको विकेट्स निकालने पड़ेंगे। कोशिश करना है कि इनको शुरुआती 10 ओवर में हर हालत में दो या तीन विकेट इनको निकालने ही हैं और इनको अच्छी, ये आप नहीं कह सकती हैं कि 240 का टारगेट, आपने देखा होगा लो टारगेट जो होते हैं अधिकतर खतरनाक टारगेट होते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
लो टारगेट में आप अगली टीम 240 बनाइए, अभी हमें लग रहा है कि हमारी इंडिया 240 है, 241 चेस के लिए चाहिए ऑस्ट्रेलिया को। आप 241 रन बहुत होते हैं किसी चीज को। आप अपने बॉलर्स पे आप देखिए कि इस worldcup में जो भी हमारे बॉलर्स हैं, शमी हैं, हमारे सिराज हैं, हमारे बुमराह हैं, नीचे जाइए आप स्पिनर्स हमारे देखिए कुलदीप यादव, जितना शमी चढ़ जाते हैं उसके बाद कुलदीप यादव, हमारे जो हैं रविंद्र जडेजा, ये लोग चढ़ जाते हैं उतना।
हम्म।
तो शुरुआती जो हमारे मीडियम पेसर्स हमारे बॉलर्स हैं, इनको विकेट निकालना ही पड़ेगा।
हम्म।
और क्षेत्र रक्षण की बात है तो आप ये देखिए कि ऑस्ट्रेलियंस ने कितने रन बचाए। इंडिया ने, ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीत करके भारत को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया और आप ये देखिए कि स्टार्ट रोहित ने बहुत अच्छा दिया, मगर रोहित ने जो शॉट मारा, आप उसके ऑस्ट्रेलियंस के कैच आपने देखा होगा कि रोहित का कितना अनबिलीवेबल कैच था।
हम्म। बिल्कुल।
यही इसी तरीके से इंडिया को भी मेहनत करनी पड़ेगी, इन लोगों को भी मेहनत करनी पड़ेगी, सारे खिलाड़ियों को बिल्कुल चेयर अप करके कि जो है फील्डिंग हो, चाहे बॉलिंग में हो, चाहे स्पिनर्स हो हमारे, सबको एक साथ मिल करके, रोहित को मिल करके कैसे कि टीम को एक प्लान वे में हमको जो है मैच जीता जा सकता है। इसको उम्मीदें छोड़नी नहीं है, क्योंकि ये 240 रन कम नहीं होते हैं 240 रन बहुत ज़्यादा रन है।
ठीक है, देखिए संजय जी, अगर हम ऑस्ट्रेलिया की लगातार बात कर रहे हैं तो अगर हम ऑस्ट्रेलिया के बीते मैचों पर गौर करें या अगर जो ओपनिंग बल्लेबाज होते हैं ऑस्ट्रेलिया के, अगर उन पर गौर करें तो स्पिनर्स के खिलाफ वो काफी परेशान नजर आते हैं, काफी उनके हाथ जो है वो तंग होते हैं। ऐसे में आज इंडियन टीम में जितने भी स्पिनर्स हैं उनकी जिम्मेदारी कितनी बढ़ जाती है?
नहीं नहीं, स्पिनरों की ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है। मेरे हिसाब से तो आज का जो इस, वहाँ का विकेट स्पिन ट्रैक था उसके हिसाब से तो अश्विन को भी एक मौका देना चाहिए था फाइनल में सिराज की जगह मेरे हिसाब से।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन फिर भी जिस पे इंडियन टीम ने भरोसा जिन बॉलरों पे किया है उन बॉलरों को ही उनके साथ अब खेलना है, क्योंकि अभी तक तो पीछे तक निकल चुका है।
हम्म।
लेकिन ऑस्ट्रेलिया की भी टीम जुझारू टीम है, वो टीम बड़ी टीम है।
बिल्कुल।
जैसे जैसे टूर्नामेंट बढ़ता गया वैसे वैसे उसकी स्थिति उसने अपनी मजबूत करते चले गए और वो पाँच बार की worldcup विजेता टीम है, उसको इतना हल्का नहीं ले सकते।
हम्म।
लेकिन फिर भी इंडिया ने इस टूर्नामेंट में इंग्लैंड को दो सौ उनतीस रन बनाए थे, दो सौ उनतीस रन उनको नहीं बनाने दिया, सौ रन से उनको हराया है। तो हमारी बॉलिंग लाइन अब अच्छी है, बस ये है कि अब इस परिस्थितियों का कितना है हमारे बॉलर फायदा उठा पाते हैं जो विकेट है यहाँ पे, क्योंकि विकेट उतना फास्ट है, फास्ट होता तो कोई दिक्कत नहीं, इंडिया वाले भी रन बना लेते।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अब इनको मेहनत करनी पड़ेगी। स्पिनर हमारे स्पिनरों को डू फैक्टर ना आए कि ज़्यादा गेंद गीली हो जाए कि उनको ग्रिप ना बन पाए, नहीं तो बाकी तो स्लो विकेट पे कुलदीप यादव को भी खेलना इनको आसान नहीं है।
हम्म।
बाकी जडेजा के लिए कोई दिक्कत नहीं, जडे, जडेजा ज़्यादा स्पिन कराते नहीं, वो तो सीधी सीधी फेंकते हैं, उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है।
बिल्कुल।
बस ये है कि शुरू के अगर हमारे बॉलरों ने अगर दो तीन विकेट निकाल दिए पावर प्ले में तो ऑस्ट्रेलिया को जीतना मुश्किल है।
अच्छा प्रदीप जी, आपने इस मैच को बेहद ही करीब से आप दोनों ने देखा होगा, लेकिन देखिए प्रदीप जी, जिस तरीके से जो आज भारतीय बल्लेबाजों का जो ये विकेट लिया गया है, ऐसा देख के ये लगा कि शायद बल्लेबाजों ने बहुत हड़बड़ी कर दी, एक रन लेने के चक्कर में कहीं ना कहीं आज वो उस मैदान पर बहुत हड़बड़ी करते हुए नजर आए। क्या ये वजह थी जो भारतीय बल्लेबाज आज ज्यादा चूक गए?
नहीं नहीं मैडम, ये नहीं कह सकते हड़बड़ी है। देखिए ये क्रिकेट बाई चांस है, कभी भी कोई भी टीम कहीं पे भी गिर सकती है।
हम्म।
आपने लास्ट पिछला मैच देखा होगा कि न्यूजीलैंड जैसे मैच खेल रही थी, एक समय लग रहा था कि न्यूजीलैंड केन विलियमसन मिचेल दोनों अच्छी पार्टनरशिप कर रहे हैं, मगर देखिए वहीं पे चतुरबाजी गेंदबाजी जो हमारे कप्तान हैं, काफ़ी चतुर कप्तान हैं, उन्होंने शमी का प्रयोग किया कि बाद में रखेंगे अभी क्योंकि ये पार्टनरशिप तोड़नी है।
बिल्कुल।
तो आप यहाँ पे ये नहीं कह सकते हैं कि कोई हड़बड़ी है, हड़बड़ी नहीं है।
हम्म।
देखिए उन लोगों ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया क्योंकि वो पाँच बार के विश्व विजेता हैं, वो टीम हल्की टीम नहीं है। और अच्छा पूरी टीम स्पिरिट ऑस्ट्रेलियंस ने आपने देखा होगा स्टार्टिंग से कोई भी कैचेस मिस नहीं किया, कोई फील्डिंग्स आप देखिए बाउंड्रीज पे जो जो चौके मारे हमारे बैट्समैनों ने, ऐसा नहीं है उनको कहीं ना कहीं डिप्रेशन में लाया गया है, काफ़ी डिप्रेस होकर के तभी उन्होंने अपने विकेट गंवाए हैं।
हम्म।
और टीम भावना के साथ में ऑस्ट्रेलियंस खेली है। और कहीं ना कहीं उनका भी मनोबल, क्योंकि जो फाइनल पहुँचा है दोनों टीमें तो ज़ाहिर सी बात है दोनों टीमों का मोराल काफ़ी हाई है।
बिल्कुल बुरा हाई है, लेकिन देखिए संजय जी, लगातार जिस तरीके से सेमीफाइनल अगर हम दोनों ही टीमों का देखें तो दोनों ही टीमों को तगड़ा झटका लगा था। जिस तरीके से सेमीफाइनल में जो भारतीय गेंदबाज उनको तगड़ा झटका लगा था, ठीक वैसे ही ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों को भी करारा झटका कहीं ना कहीं सेमीफाइनल्स में लगा था। अब देखिए जिस तरीके से आज ये महामुकाबला है, जो अब से थोड़ी देर बाद ऑस्ट्रेलिया के जो बल्लेबाज है वो क्रीज पर आएँगे, क्या अब रोहित शर्मा को अपनी स्ट्रेटजी में कोई बदलाव करना चाहिए क्या?
नहीं, रोहित को स्ट्रेटजी में बदलाव तो करना ही पड़ेगा, उनको बॉलरों को चेंज कर कर के ज़्यादा लंबा किसी भी बॉलर को, जैसे ऑस्ट्रेलिया कप्तान ने छोटे छोटे स्पेल में बॉलरों को कराया उन्होंने, वैसे इंडिया कप्तान को भी कराना पड़ेगा छोटे छोटे स्पेल में बॉलरों को चेंज करते हुए, क्योंकि चेंज करने से बैट्समैन कोई भी बॉलर के ऊपर चढ़ नहीं पाता है।
हम्म। हम्म।
दूसरी एक चीज़ हमारे जो बैट्समैनों ने थोड़ी सी वो की, की जब इंडियन बैट्समैन जब बैटिंग कर रहे थे तो जो उनके पार्ट टाइमर बॉलर जो लगे हुए थे, जैसे हेड ने आकर के दो ओवर में केवल चार रन दिया था।
हम्म।
भाई आप अच्छे बॉलरों को तो ठीक है मार नहीं सकते, लेकिन जो पार्ट टाइमर बॉलर था उनको उनको चांस लेना चाहिए था, उन उन पे आक्रमण बल्लेबाजी करनी चाहिए थी। लेकिन वो दो तीन दो बॉलरों ने उनके, जैसे मैक्सवेल है, मैक्सवेल परमानेंट बॉलर नहीं उनका है, है ना, तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा वो किया।
बिल्कुल।
लेकिन अब तो ये है कि भाई इस अब बॉलरों को, अब रोहित को पूरा दिमाग लगाना पड़ेगा कि इस बैट्समैन, कौन बैट्समैन कहाँ स्ट्रोक खेलता है, उस बॉलर उसके हिसाब से उसको बॉलर लगानी पड़ेगी जि, जिसका वीकनेस है। जैसे वार्नर इनका शुरू में आते हैं मार के खेलना शुरू कर देता है, लेकिन उसको वार्नर के रोकने के लिए वार्नर की भी कुछ कमियां हैं।
बिल्कुल।
जैसे ऑफ स्टंप पे उसको बॉडी के पास गेंद खिलाते हैं, बॉडी के पास गेंद खिलाएंगे तो वो उतना खेल नहीं पाता। अभी हमारे बॉलर देखिए, बॉलरों को हमें तो पूरी उम्मीद है कि बॉलर हमारे चढ़ कर के अच्छी बॉलिंग करेंगे। बाकी लक इंडिया इंडिया को कहाँ तक ले जाता है।
देखिए फिलहाल अगर प्रदीप जी, अगर हम इस मैच पर गौर करें तो जो भारतीय टीम है वो इस मैच में अजेय रही है, एक भी मैच हारी नहीं है। और जिस तरीके से संजय सिंह ने भी जिक्र किया कि स्ट्रैटेजी में फिलहाल एक जो बड़ा बदलाव है वो करने की जरूरत है। आपके मुताबिक अभी फिलहाल रोहित शर्मा को अपनी स्ट्रैटेजी में और किस तरीके से बदलाव करने की जरूरत है?
देखिए कोशिश मैडम ये आ, कह सकते हैं कि जो ये टारगेट है 240 241 का जो टारगेट हमें जीतने को मिला है ये क्योंकि काफ़ी लोग निराश हैं। आप देखिए पूरे जितने भी इंडिया के खिलाड़ी हैं, जितने भी लोग हैं, दर्शक हैं, वहाँ भी ग्राउंड पे भी आप देख रहे होंगे काफ़ी निराश हैं। तो उनको निराश नहीं देखना है क्योंकि अभी मैच स्टार्ट होने वाला है, कुछ ही देर में आप देखना है, क्योंकि उनको ये देखना है कि जो रोहित शर्मा को एक प्लान वे में बॉल कराना है, मीडियम पेसर्स को दो दो तीन तीन ओवर कराना है। अगर विकेट नहीं मिलता है तो कोशिश करना है कि स्पिनर्स को लगाना है, जैसे कुलदीप यादव हैं, रवि जडेजा हैं, इनको लगाना, कहीं ना कहीं से उनका विकेट का पतन कराना है। और फील्डिंग तो एग्जीक्यूट मेन, अगर आपको टीम जिताती है तो कैचेस विन मैचेस कहा जाए कि कैचेस विन मैचेस, कैचेस तो ड्रॉप ही नहीं करना है।
हम्म।
वार्नर का और ट्रेविस हेड है जो स्टार, जो ओपनिंग पार्टनरशिप है लाबुशाने, जितने भी बैट्समैन हैं इनको कोशिश, और मैक्सवेल पर तो विशेषकर ध्यान रखना है कि जो कुलदीप यादव उनके लिए समझ घातक सिद्ध होते हैं। तो कोशिश ये करना है एक प्लान वे में कि अगर हमारे मीडियम पेसर किसी तरीके से विकेट नहीं मिलते हैं तो दूसरे स्पेल तो आप जानते हैं इस समय ट्रंप कार्ड एक भगवान के रूप में एक शमी हमारे पास हैं जो कि कभी भी टीम को धराशायी कर सकते हैं।
बिल्कुल।
और अगर शमी किसी कारणवश अगर शमी नहीं हो सकते हैं तो हमें जल्द से जल्द स्पिनर्स को लाना पड़ेगा, जो हमारे पास दोनों अच्छे लेफ्ट आर्म स्पिनर्स हैं, एक कुलदीप यादव और दूसरा हमारे रविंद्र जडेजा, क्योंकि रविंद्र जडेजा एक बिल्कुल सीधा सीधा बॉल फेंकते हैं बिल्कुल, और विकेट टू विकेट।
बिल्कुल।
और बात रही कुलदीप यादव की, तो उनको खेलना इतना आसान नहीं है।
हम्म।
काफ़ी मैचेस में देखा गया कि मैक्सवेल को काफ़ी परेशान किया इन्होंने, तो लो टारगेट बहुत ही खतरनाक है और इस पर निराशा नहीं करना है।
हम्म।
अभी मैच कहते हैं ना क्रिकेट बाई चांस है, लास्ट मोमेंट तक कब पलट जाए, कहाँ क्या आ जाए। तो अभी हमको
लेकिन प्रदीप जी, मैक्सवेल की वो पारी भी नहीं भूल सकते जब वो इंजर्ड होने के बाद उन्होंने 200 के रन का आंकड़ा छुआ था।
कहते हैं ना कि मैडम एक चना भाड़ नहीं फोड़ सकता है ना, तो वो कभी ना कभी लक है, लक था।
हम्म।
अब वो लक ऐसा जरूरी नहीं कि यहाँ भी वही चीज काम करे, तो यहाँ देखना पड़ेगा। ये लो टारगेट बहुत मतलब बहुत ही सोच समझ करके, बहुत ही प्लान वे में रोहित शर्मा को करना है और मैच ईश्वर चाहेंगे तो ये मैच हम लोग जरूर जीतेंगे।
बिल्कुल, देखिए संजय जी, तीन घातक जो बल्लेबाज है वो कहीं ना कहीं एक बड़ा जो टारगेट दिया है इसको हासिल कर सकते हैं। जैसे कि हमने जिक्र किया वार्नर का, ट्रेविस का, मैक्सवेल का। अब अगर हम इन तीनों ही बल्लेबाजों की बात करें तो इन तीनों बल्लेबाजों को कौन से जो गेंदबाज है वो परेशान कर सकते हैं ज्यादा?
इनमें वैसे वैसे तो वार्नर को बुमराह को वो खुल के नहीं खेल पाएँगे क्योंकि बुमराह ने उसको कई बार आउट आउट भी किया पीछे।
हम्म।
और रही हमारे जो तीनों बॉलर हैं शुरू के तो उसमें कुल, कुलदीप कुलदीप यादव ने मैक्सवेल को कई बार आउट किया। उसको अगर गेंद पे जरा से भी उसको अगर इस घुमाव मिला तो वो मैक्सवेल को नहीं खेलने देगा। मैक्सवेल से ज़्यादा खतरनाक इनका स्मिथ है। स्मिथ अभी तक रन नहीं बनाया, वो कभी भी उतना बहुत बड़ा बल्लेबाज है ऑस्ट्रेलिया का, कभी भी वो फॉर्म में आ सकता।
हम्म।
अगर वो उसको भी जल्दी आउट कर लेंगे तो फिर मैक्सवेल इसमें वो मार नहीं पाएगा। वो उसने अफ़गानिस्तान के अगेंस्ट इसलिए मार दिया था कि अफ़गानिस्तान की टीम अनुभव अनुभवी नहीं उतनी थी।
बिल्कुल।
उनको लास्ट समय में उसको पैर पे ही खिलाते रहे, वो खड़ा खड़ा खेलता रहा। किसी भी बॉलर ने उसको ऑफ़ स्टंप के बाहर गेंद करने के प्रयास नहीं किया कि उसको ऑफ़ स्टंप के बाहर करें, क्योंकि ऑफ़ स्टंप के बाहर से अगर वो खींचता तो वो कहीं ना कहीं वो खड़ा होता, वो आउट हो जाता। इसलिए मैक्सवेल से उतना नहीं है। अगर बस शुरू के तीन बैट्समैन है, अगर इंडिया ने दस ओवर में पकड़ लिया तो मैच इंडिया के पक्ष में सिक्सटी परसेंट तो आ ही जाएगा।
अच्छा देखिए, हम लगातार ये जिक्र कर रहे हैं कि अगर 10 ओवर्स के अंदर अंदर अगर गेंदबाजों ने अच्छा विकेट ले लिया तो कहीं ना कहीं ये मैच फिर से भारत के पक्ष में आ सकता है। तकरीबन अगर हम बात करें प्रदीप जी तो 10 ओवर में कितने विकेट चटकाने की जरूरत है इंडियन बॉलर्स को?
देखिए 10 ओवर में कम से कम शुरुआती जैसे डेविड वार्नर है, ट्रेविस हेड है, स्मिथ है, ये तीन विकेट हमें हर हालत में निकालने होंगे, क्योंकि यही हमारे जो जब तक वार्नर टीम में बने रहते हैं, ट्रेविस हेड है, इसमें तो रन्स काफ़ी निकाल करके खुल करके खेलते हैं।
हम्म।
तो ये तीन विकेट तो हमको स्टार्टिंग में निकालने ही पड़ेंगे। बात रही है कि जैसे हमारे लिए प्रेशर इस ऐसी कंडीशन तो वो वही, क्योंकि पिच वही है, वही ग्राउंड है, वही स्टेडियम है, तो उनके लिए भी वैसे ही हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है।
लेकिन देखिए समय समय का फर्क होता है। जब भारतीय टीम में क्रीज पर आई थी, जब पिच पर आई थी, तो उस टाइम दोपहर का समय था, इतना जो गीली पिच है वो भी नहीं थी। ऐसे में अब तो जो पिच है कहा जा रहा है कि हो सकता है थोड़ी बहुत गीली हो जाए या गेंद जो है वो घूम के जाए। ऐसे में संजय जी, अब आगे जो अगर अभी मौजूदा स्थिति है तो वो किसके पक्ष में ज्यादा जाती हुई दिख रही है आपको?
नहीं नहीं, अगर ड्यू फैक्टर आ गया तो पक्ष तो ऑस्ट्रेलिया के पक्ष में जाएगा, उसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि जब गेंद गीली हो जाती है ना तो बॉलर से गेंद उतनी स्विंग हो पाती है, सूखी गेंद रहती है, सूखा विकेट होता है तो गेंद ज़्यादा स्विंग करती है।
हम्म।
लेकिन फिर भी हमारे बॉलरों को इन परिस्थितियों में खेलने का अनुभव है, क्योंकि बुमराह भी मेरे ख्याल से धीमे धीमे आठ दस साल से क्रिकेट खेल रहे हैं, तो इन लोगों को इन परिस्थितियों, आईपीएल में इतना सारे मैच नाइट में होते थे, ज़्यादातर ड्यू का फैक्टर होता था, इन लोगों ने इन परिस्थितियों से निपटा है, इसलिए ऐसा नहीं है ये भी इतना दो सौ चार इकतालीस रन चेस करने के लिए ऑस्ट्रेलिया को बड़ी दिक्कत होगी।
हम्म।
अगर हमारे बॉलरों ने सटीक लाइन लेंथ से गेंदबाजी कर दी तो ये रन उनके लिए मुश्किल हो जाएँगे।
लेकिन संजय जी, आपने जिक्र किया कि जो इंडियन बॉलर्स हैं इनके पास इतना एक्सपीरियंस हो गया है कि वो इस मैच को जिता सकते हैं अगर सब कुछ स्थितियाँ एकदम ठीक रही तो। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो ऑस्ट्रेलियाई टीम है उनका कहना है कि हमारे पास जो टीम है वो ज्यादा स्ट्रांग है क्योंकि उन्होंने worldcup ज्यादा फेस किया है। तो क्या ये एक चैलेंज बन सकता है क्या?
नहीं, worldcup उन्होंने उनका भाई उनका रिकॉर्ड अच्छा है, उन्होंने आज तक पांच बार worldcup जीता, इंडिया ने दो बार worldcup जीता है, तो और कहीं ना कहीं उनके बैट्समैन जो हैं अनुभवी हैं। मैंने फिर वही खुल के कहा कि अभी वार्नर और स्मिथ इनके ऐसे बैट्समैन हैं कि अगर ये खेल जाते हैं, स्मिथ ऐसा चालाक खिलाड़ी है कि वो खुद भी खेलेगा, सामने वाले को भी खिला के खेलेगा।
ठीक है, लेकिन मैं अभी आपको रोकना चाहूंगी क्योंकि लगातार हम और आप सभी जिक्र कर रहे थे कि अगर पहला विकेट हो जाता है, अगर पहले ही प्रेशर बन जाता है तो कहीं ना कहीं ये जो मैच है वो भारतीय टीम के पक्ष में आ सकता है। देखिए शमी ने पहला विकेट ले लिया है। प्रदीप वर्मा जी, शमी द्वारा पहला विकेट ले लिया गया है।
जी, अब देखिए,
16 रन पे पहला विकेट है। प्रदीप जी, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि 16 रन पे शमी ने पहला विकेट लिया है और डेविड वार्नर गए हैं जो घातक बल्लेबाज थे।
अब देखिए मैं ये आपसे ये कहना चाहेंगे, ये सभी देशवासियों से चैनल के माध्यम से कहना चाहेंगे कि किसी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैच को आखिरी तक देखना है। और एक शेरो शायरी के माध्यम से भी, भी कहना चाहेंगे कि मंजिलें उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, मंजिलें उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती, पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है।
बिल्कुल
तो हौसला बनाए रखिए, धैर्य बनाए रखिए।
बिल्कुल सही।
अभी आपसे बताया ही गया था कि हमारे जो इस समय फॉर्म में बॉलर हमारे शमी हैं, जो संकट मोचन बॉलर हैं, हमारे भगवान की तरह मसीहा बॉलर हैं, वो कभी भी पूरी टीम को धराशायी कर सकती है। इसलिए एक ना एक शमा अंधेरे में जलाए रखिए, सुबह होने को है, माहौल बनाए रखिए। तो सभी लोग माहौल बनाए रखिए लास्ट मोमेंट तक, क्योंकि इंडिया जीतेगा, इंडिया जीतेगा, इंडिया जीतेगा।
बिल्कुल ठीक कहा, लेकिन देखिए संजय जी, आप भी लगातार ये कह रहे थे कि अगर शुरुआती 10 ओवर में ऑस्ट्रेलियाई टीम पर एक प्रेशर बन जाता है तो वो कहीं ना कहीं एक हड़बड़ा जाती है। ऑस्ट्रेलिया टीम का ये देखा गया है। अब तो शमी ने 16 रन दे करके ये जो पहला विकेट है ये ले लिया है। अब क्या इस स्थिति के बाद कुछ प्रेशर बनेगा क्या ऑस्ट्रेलिया पे?
बिल, बिल्कुल प्रेशर बनेगा क्योंकि इस इस श्रृंखला में इनके इनकी टीम के हाईएस्ट रनर थे वार्नर। वार्नर ने 500 से ज़्यादा रन बना लिया और वार्नर के खेलने की स्टाइल वो तेज खेलते थे, वो फंस के नहीं खेलते थे, इस इसीलिए वो मारने के चक्कर में ही वो भी आउट हुए होंगे।
बिल्कुल, यानी कि आपका साफ तौर पर कहना है कि मारने के चक्कर में आउट हुए होंगे। लेकिन हम ये जो मैच है ये लाइव नहीं देख पा रहे क्योंकि स्टूडियो में हम इस वक्त मौजूद है। लेकिन देखिए प्रदीप वर्मा जी, यही कहा जा रहा है कि अभी तक जितने भी हम लोग ने देखा है बल्लेबाज है वो एक बड़ा शॉट मारने के चक्कर में ही ज्यादा आउट हुए हैं। क्योंकि अहमदाबाद का एक ऐसा स्टेडियम है जो अभी तक का बड़ा स्टेडियम कहा जाता है, ऐसे में बाउंड्री भी दूर है, चौके छक्के लगाने भी मुश्किल हो सकते हैं। लेकिन एक ये फैक्टर है ऑस्ट्रेलिया के पास कि उनके जो खिलाड़ी हैं उनकी हाइट बहुत ज्यादा है, तो क्या ऐसे में ये एक फैक्टर है जो उनके साथ रह सकता है?
देखिए, ये चीज़ ऐसा नहीं है। अभी देखिए यहाँ शमी हमारे जो हैं विकेट निकाले हैं, अभी मीडियम पेसर्स को कंटिन्यूस लगाना है। अगर कहीं से विकेट का पतन नहीं होता है तो उनको कोशिश करना होगा रोहित शर्मा को कि उनको स्पिनर्स को जल्दी से जल्द लाना होगा, क्योंकि ड्यू फैक्टर है।
हम्म। हम्म।
आपको पता है कि अभी हमारे साथी मित्र हैं हमारे संजय सिंह जी, जो इन्होंने बताया कि जब ड्यू आ जाती है तो फिर बॉल मूव करना कम कर देता है, स्विंग होना बंद हो जाता है। इसीलिए इन्होंने देखिए जल्द से जल्द शमी को लगाया है, ताकि जितने अधिक से अधिक विकेट निकाल जाए तो उतना ही ज़्यादा प्रेशर ऑस्ट्रेलियन से।
हम्म।
तो ऐसा नहीं क्योंकि ये फाइनल मैच है, फाइनल मैच में प्रेशर दोनों के ऊपर है, तो ये ये नहीं है कि टारगेट है, 241 रन बहुत होते हैं इस चीज़ को।
यानी कि इस पिच पर 241 रन बहुत माने जाएँ प्रदीप जी।
बिल्कुल है, बिल्कुल 241 है। आप देखिए अगर हमारे शमी, हमारे कुलदीप, हमारे रविंद्र जडेजा अगर ये चल जाते हैं तो समझ लीजिए टीम को धराशायी होने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। इसलिए लास्ट मोमेंट तक धैर्य बना करके मैच को देखते रहना है। बिल्कुल।
देखिए संजय जी, हमने जिक्र किया था कि अभी इंडिया की जो टीम है उसे अच्छी फील्डिंग की भी बहुत जरूरत है, और ये जो पहला विकेट दिया है मोहम्मद शमी ने, इसको जो कैच लिया है ये विराट कोहली ने कैच लिया है। अब आपको किससे ज्यादा उम्मीदें दिख रही हैं अगर आपकी बात की जाए पर्सनली?
नहीं नहीं, फील्डिंग में तो हमारे पास इस समय फील्डिंग में भी कहीं से इंडिया कमज़ोर नहीं है ऑस्ट्रेलिया से। वो अलग बात है कि वो लंबे हैं, तगड़े हैं, देखने में लगते हैं, लेकिन क्रिकेट जो होता है लंबे और तगड़े की बात नहीं होती है, है ना।
हम्म।
तो इसलिए फील्डिंग में हमें अजय अजय जडेजा जैसे फील्डर, विराट कोहली है, रोहित खुद खुद अच्छा फील्डर है, सूर्य कुमार है, श्रेयस अय्यर, फील्डर सारे अच्छे हैं। बस ये है कि कभी कभार होता है कैच तो सब कभी कभार छूट ही जाता है। इस मैच का इंपॉर्टेंट ये है कि जो भी मौके इन्हें मिले कैच करने के उसको छोड़े ना, पूरे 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 भुनाए। और बाकी एक विकेट गिरने से ऑस्ट्रेलिया पे काफ़ी प्रेशर आ गया है। वार्नर के आउट होने से इनकी स्थिति वो अंडर प्रेशर में आ गए हैं।
बिल्कुल, लेकिन देखिए प्रदीप जी, ये जो ट्रेविस हेड हेड का विकेट लेना अभी फ़िलहाल कितना ज़रूरी है?
देखिए, ये सलामी बल्लेबाजों में से देखिए हमारे डेविड वार्नर का, क्योंकि लेफ्टी राइटी का कॉम्बिनेशन रहता है, अभी हमारे डेविड वार्नर निकल गए हैं। अब कोशिश करना है कि देखना है, अगर मीडियम पेसर्स नहीं सफलता दिखाए तो इनको जल्द से जल्द इनको स्पिनर्स को लगाना पड़ेगा, क्योंकि 10 ओवर के अंदर कोशिश है तीन विकेट इनको निकालने ही निकालने हैं।
हम्म।
और ट्रेविस हेड किसी तरीके से भी, चाहे रोहित शर्मा को जैसे भी बुद्धिमानी से, जैसे भी चतुराई भरी, इनको स्पिनर्स को लगाना होगा तभी विकेट मिल पाएगा, नहीं तो इतना आसान नहीं है। क्योंकि उनको भी वो पता है, देखिए वो भी अंडर प्रेशर में है, क्योंकि ये वो टारगेट चेस कर रहे हैं, उनके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है, क्योंकि ये फाइनल मैच है, ये छोटा मैच नहीं है, काफ़ी बड़ा मैच है यहाँ पर।
हम्म।
और जो जब चेस करता है तो काफ़ी प्रेशर जो चेस वाली टीम को होता है अधिकतर जो है।
बिल्कुल, यानी कि जो दोनों ही टीम के लिए ये मुकाबला बेहद दिलचस्प होता है, लेकिन देखिए संजय जी, अब तो एक विकेट जा चुका है और अभी क्रीज पर फ़िलहाल जो ट्रेविस है वो बने हुए हैं। और हम ये भी ज़िक्र कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं अभी भी उम्मीद है कि ये जो मैच है ये भारतीय टीम के पक्ष में ज़्यादा जाता हुआ नज़र आता है। लेकिन पिच, ये पिच जितनी घातक भारत के लिए साबित हुई है उतनी ही घातक ऑस्ट्रेलिया के लिए भी साबित हुई है। ऑस्ट्रेलिया का लगातार हम ज़िक्र कर रहे हैं कि स्पिनर्स के खिलाफ उनके हाथ तंग है और ऑस्ट्रेलिया का वीक पॉइंट क्या है?
नहीं, ऑस्ट्रेलिया का बिग पॉइंट है, स्पिनर को तो वैसे भी अच्छा नहीं खेल पाते हैं, है ना।
हम्म।
लेकिन इंडिया का भी मतलब ट्रंप ये था कि स्पिनर स्पिनर ही के दम पे इंडिया आज तक खेलती आई है, लेकिन इस worldcup में इंडिया स्पिनर की अपेक्षा पेस बॉलरों ने ज़्यादा विकेट गिराए हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये विकेट जो है फंस करके आ रहा, पेस जो स्ट्रोक ये लोग खेलना चाहते हैं, गेंद फंस के आ रही है, स्ट्रोक खेल खेल नहीं सकते, इसलिए ये 240 रन का भी टारगेट इनके लिए भारी पड़ेगा। अभी तो मैच जैसे जैसे आगे बढ़ता जाएगा विकेट और स्लो होता जाएगा, क्योंकि मैच स्टार्ट हुआ था विकेट फ्रेश विकेट था, इंडिया खेलती धीमे धीमे वो स्लो होता गया। ये जैसे जैसे ये खेलते जाएँगे वैसे वैसे ही स्लो होता जाएगा। अगर इंडिया ने अगर रन रेट अगर छः के ऊपर तक अगर इनके ऊपर पहुँचता चला गया तो ये रन इनको बनाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, चाहे वो मैक्सवेल हो चाहे कोई भी बैट्समैन इनका हो।
लेकिन देखिए प्रदीप वर्मा जी, 241 का टारगेट है जिसका पीछा अब ऑस्ट्रेलियाई टीम कर रही है। आपको क्या लगता है कि क्या जो भारतीय गेंदबाज है ये इतने दमदार है कि ऑल आउट कर देंगे ये?
देखिए ये क्रिकेट बाई चांस, अभी मैंने पूर्व में ही कहा था कि ये क्रिकेट बाई चांस है, जो आप ये नहीं कह सकते कि 241 कम है। 241 आप देखिए पुराने मैचेस आप उन्नीस सौ तिरासी आप उठा के देख लीजिए, लो जितने भी लो टारगेट मैचेस होते हैं, आप 201 हो, 250 हो, 190 हो, आप अगली टीम अगर 190 बनाई है तो हमें लगता है आसानी से हम जीत लेंगे, और पता लगा अगली टीम पता लगा एक सौ डेढ़ सौ पे आउट हो, हुई जा रही है।
हम्म।
तो 241 रन बहुत होते हैं, 300 गेंदें हैं हमारे पास में, 300 बॉलें हैं और 241 हैं, तो आप उसको ये मत सोचिए कि जो है आस वो टीम धरा टीम धराशायी भी हो सकती है बिल्कुल जो है।
बिल्कुल देखिए, लेकिन संजय जी अहमदाबाद की पिच को लेकर जो पिच क्यूरेटर है वो लगातार ये कहते हुए नजर आते हैं और आंकड़ों पर गौर करें कि अहमदाबाद की पिच एक ऐसी पिच है जहाँ पर जो बाद में टीम बल्लेबाजी करने उतरती है 75 प्रतिशत उसने ज्यादा मैच जीते हैं। क्या ये मैच, ये जो आंकड़े हैं, ये बदल पाएगा?
नहीं नहीं, आंकड़े तो बनते हैं, बदलते भी रहते हैं। इस पे तो ये है कि अभी तक जो टीम ने बाद में बैटिंग की है, पहले पहले बैटिंग करने वाली टीम मेरे ख्याल से एक मैच जीती है, बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने तीन मैच जीते हैं, तो आंकड़े बदलते रहते हैं, वो तो परिस्थितियों के हिसाब से है।
बिल्कुल तीन मैच जीते जी।
अब अब वो जो मैच थे, अब उस उसमें जो बाद में बैटिंग की उस टीम बैट, बैटिंग करने वाली टीम ने अच्छी बैटिंग की है, आज भी है, अब चांस तो है ऑस्ट्रेलिया के, लेकिन फिर भी इंडिया ने इतनी मेहनत से अभी तक इस worldcup में किसी भी टीम को पूरे पचास ओवर इंडिया ने नहीं खेलने दिया है, इसलिए इन उम्मीदों के साथ ये अनुमान भी लगाया जा सकता है कि इंडियन बॉलिंग अच्छी है और इनको भी पचा, पूरे पचास ओवर नहीं खेलने देंगे, क्योंकि दो सौ इकतालीस रन बनाना इनके लिए भी आसान नहीं है, क्योंकि फाइनल है, कोई छोड़ से वो नॉकआउट के लीग मैच तो है नहीं कि एक हार जाएँगे चलो अगले में चांस मिलेगा।
हम्म
प्रेशर इनके ऊपर भी, इंडिया तो प्रेशर से बैटिंग करके निकल चुकी है, अब ये जो प्रेशर इनके ऊपर है कि ये दो सौ इकतालीस बनेंगे कैसे।
बिल्कुल। अब इंडिया प्रेशर देने वाली है क्योंकि जिस तरीके से मोहम्मद शमी ने पहला विकेट चटका दिया है, लाजमी है कि अब ऑस्ट्रेलियाई टीम पे प्रेशर होगा। लेकिन देखिए प्रदीप जी, मैं आपसे जानना चाहूँगी एक बार फिर से पिच के बारे में कि जहाँ ये मैच हो रहा है इस पिच को सातवीं पिच कहा जा रहा है, आखिर ये पिच कैसी है?
देखिए पिच तो आप वहाँ का देख रहे हैं कि अभी ड्यू फैक्टर आएगा क्योंकि पिच पे उतना रन नहीं बना है तो इसका मतलब है कि अब इन टीम ऑस्ट्रेलिया के लिए भी इतना आसान नहीं है क्योंकि काफ़ी पहली बैटिंग जो उन्होंने की है उस पर देखिए पिच काफ़ी उखड़ सी गई है।
हम्म
तो अब जो है दोबारा मतलब जो ऑस्ट्रेलिया जो बैटिंग कर रही है तो उसके लिए भी दिक्कत है क्योंकि काफ़ी उस पर देखे होंगे छोटे छोटे पैचेस वहाँ पर आ गए थे, अभी हम लोग देख रहे थे बिल्कुल जो है। तो वो चीज़ इतना आसान नहीं है कि 241 रन बनना आसान नहीं है।
हम्म
और लास्ट मोमेंट तक की मैच पे देखना है, फोकस करना है। और अगर ये मैच पलटना है, इंडिया को पलटना है तो स्पिनर्स को अधिक से अधिक मतलब सफलता लेनी पड़ेगी।
बिल्कुल देखिए संजय जी, ये मैच को लेके कहा जाता है कि अगर हमारे ओपनिंग जो बल्लेबाज है अगर वो पहले आउट हो जाते हैं चाहे किसी भी टीम के हो, तो मैच दूसरी टीम के पक्ष में सीधा-सीधा घूमता हुआ नजर आता है। अभी क्रीज पर मौके पर मौजूद है ट्रेविस हेड और मिचेल मार्श इस वक्त क्रीज पर हैं। फिलहाल किसका विकेट लेना ज्यादा जरूरी लगता है?
नहीं दो, दोनों ही है, लेकिन मिचेल मार्श कुछ ज़्यादा ही तेज खेलता है।
हम्म
ते, ये क्या नाम है,
Travis Head.
Travis Head Travis Head भी यंग प्लेयर है इनका, इन्हें बहुत रन किए हैं।
Travis Travis.
लेकिन वो वही है ना कि क्रिकेट है, क्रिकेट में कुछ भी कहा जा सकता है, लेकिन फिर भी इनमें से मिचेल मार्श को इनको जल्दी आउट करना पड़ेगा कि मिचेल मार्श कुछ लंबे लंबे शॉट खेलता है, लंबा प्लेयर है, ये लंबी लंबी शॉट खेलता है, ट्रेविस हेड उतना नहीं है, लेकिन मार्श को रोकना इनको ज़रूरी है। मार्श को अगर आउट कर लेते हैं तो इनके ऊपर और प्रेशर आ जाएगा। क्यों?
बिल्कुल ठीक है। तो प्रदीप जी, क्या आप संजय जी की बातों से, से पूरी तरीके से सहमत हैं या आपकी कोई अलग राय है इस पे?
नहीं देखिए बिल्कुल सही कह रहे हैं हमारे साथी मित्र बिल्कुल सही कह रहे हैं क्योंकि उनको हमसे ज़्यादा एक्सपीरियंस भी है और हमारे काफ़ी सीनियर कोच भी हैं और अधिकतर हम लोगों को बताते भी रहते हैं बॉलिंग क्योंकि एज ए ऑफ स्पिनर भी हैं और क्योंकि इनको पता है कि यहाँ पर मार्श का विकेट लेना क्योंकि मार्श काफ़ी तेज़ खेलते हैं और काफ़ी लंबे क्योंकि वो यंग है ट्रेविस हेड काफ़ी यंग प्लेयर हैं उनको तो उतना एक्सपीरियंस नहीं जितना मार्श को है तो मार्श का विकेट निकालना बहुत ज़रूरी है बिल्कुल जो है।
बिल्कुल, यानी कि अगर माना जाए तो फ़िलहाल अगर मार्च का विकेट निकालना सबसे ज़्यादा ज़रूरी लगता है, लेकिन देखिए मैच लगातार आगे बढ़ रहा है, पॉइंट्स टेबल पे रन लगातार बढ़ते जा रहे हैं, क्या विकेट की दरकार है? संजय जी।
बिल्कुल विकेट की दरकार है, विकेट नहीं लेंगे दस ओवर में अगर विकेट और नहीं लेते तो फिर मैच इनके हाथ से निकलता चला जाएगा। विकेट लेना ज़रूरी है, विकेट गिराएँगे तभी मैच में आगे बढ़ेंगे, नहीं तो फिर विकेट न ले पाने।
बिल्कुल।
अगर दस ओवर के अंदर, मैंने कहा दस ओवर के बाद फिर फील्डिंग थोड़ी फैल जाती है, क्योंकि अभी तो मान लीजिए दो, दो फील्डर बाहर रहते हैं, कहीं से भी गैप में से खेल देते हैं, बाउंड्री हो जाती है। जब फील्डिंग फैल जाएगी तो इनके लिए भी रन बनाना आसान नहीं होगा। दस ओवर में कम से कम चालीस रन, पैंतीस रन पे अगर ये तीन विकेट निकाल लेते तो इंडिया श्योर है कि इंडिया ये मैच को निकाल लेगी।
लेकिन प्रदीप जी देखिए, अगर हम करंट टाइम में पॉइंट टेबल पर गौर करें तो तीन ओवर में बत्तीस रन फ़िलहाल ऑस्ट्रेलिया के बन चुके हैं। कैसी स्थिति लग रही है आपको?
देखिए स्थितियों के बारे में आप ये नहीं कह सकती हैं क्योंकि यहाँ पर ये कहा जा रहा है जब तक कि अभी हमारे मित्र हमारे संजय सिंह कह नहीं रहे हैं कि 10 से 15 ओवर जो हमारे स्टार्टिंग का है इस पर हमें फोकस करना है। रन माने नहीं रखता है। अगर हम इनके ऑस्ट्रेलियंस के अगर ये जो बल्लेबाज है सलामी बल्लेबाज जैसे ये हमारे ट्रेविस हेड है मार्श है हमारे लबुशाने हैं स्मिथ हैं और अगर स्मिथ निकल गया तो मैं तो इतना वो नहीं है कि रन है और ये कभी भी टीम धराशायी हो सकती है। और इस चीज़ को हम बार बार ये कह रहे हैं कि इतना टारगेट जो है हमारे लिए बहुत है। अगर हमारे अच्छी गेंदबाजी और अच्छी क्षेत्र रक्षण हमने अगर कर दिया तो टीम हमारी हर हालत में जीतेगी, परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
लेकिन देखिए संजय जी, अगर हम अपनी टीम की बात करें तो हमारी टीम कहीं ना कहीं छक्के और चौके मारने के लिए स्ट्रगल कर रही थी, लेकिन मिचेल लगातार छक्के चौके जड़ रहे हैं अभी।
हाँ, मैंने कहा ना कि मिचेल उनका खिलाड़ी लंबा है, वो गेंद की रीच में पहुँच जाता है, वहाँ से वो मार देता है, इसलिए वो मार के दस ओवर वो भी मार खेलेंगे, जैसे इंडिया ने दस ओवर मार खेले, दस ओवर में अस्सी रन बनाए हैं, रोहित ने मारा, रोहित या शुभम गिल ज़रूर जल्दी आउट हो गया, लेकिन शुभम गिल ने भी यहाँ अहमदाबाद में रन बनाया, ये तो क्रिकेट है मैडम। ले, लेकिन मिचेल को संभावनाओं का खेल है, मिचेल वो मारता रहेगा, दस ओवर ये भी मारेंगे, क्योंकि दस ओवर में फील्डिंग फैली नहीं है, बस इनको सर्किल पार कराना है, सर्किल पार करा के वो चौवा हो गया।
संभावनाओं का खेल। अच्छा।
वही स्थिति इंडिया ने भी तो किया, दस ओवर में अस्सी बनाए, तो अभी मैच लंबा है, इतना जल्दी नहीं खत्म होना, मारने के चक्कर में कहीं ना कहीं ये भी पकड़ेंगे, बस दस ओवर इंडिया को निकालने हैं जिससे फील्डिंग फैल सके।
अच्छा प्रदीप जी, ऑस्ट्रेलिया की टीम में ये देखा गया है कि वो अपील बहुत करते हैं, क्या अपील के जरिए वो प्रेशर बनाने की सामने वाली टीम पर ज्यादा कोशिश करते हैं क्या प्रदीप जी?
देखिए, अपील तो आपने भी देखा होगा कि उन्होंने अंपायर से रिव्यू लिया था, जबकि उनको कीपर ने, जो उनके जॉर्ज इंग्लिश कीपर हैं, उन्होंने कमिंस को बोला भी, उनके कप्तान को बोला भी कि नहीं है, लगा नहीं है, क्योंकि जडेजा का था, जडेजा का देखिए उन्होंने लगा नहीं है, मगर उन्होंने एक मेंटली हैरेसमेंट किया कि जो है देखते हैं अगर नहीं भी है तो एक डिस्टर्ब करने की कोशिश किया जडेजा को।
बिल्कुल। हम्म।
उसके बाद आप देखिए जस्ट अगली ही गेंद पे उन्होंने विकेट ले लिया, क्योंकि वो मेंटली डिस्टर्ब करना चाहते थे कि डिप्रेशन में रहेंगे तो वो थोड़ा सा सेफ शॉट खेलने की कोशिश करेंगे, और उसी में देखिए इन लोगों ने जो है मेंटली डिस्टर्ब करके रविंद्र जडेजा का विकेट ले लिया उन्होंने।
हम्म। लेकिन देखिए प्रदीप जी, अक्सर ये देखा गया है कि जब भी कोई टूर्नामेंट होता है तो उससे पहले जो तमाम जो तमाम जो ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर्स हैं वो ऐसे बयान देते हैं जिससे टीम इंडिया कहीं ना कहीं प्रेशर में आती हुई नजर आती है। वो जो है एक तरफ मीडिया के सामने बयान देते हैं तो वही दूसरी तरफ ग्राउंड में भी वो अपील के जरिए जो प्रेशर है वो बनाने की कोशिश करते हैं।
देखिए, वर्ल्ड चैंपियन तो है ही है भाई, जो पाँच मैचेस जीती है, वर्ल्ड चैंपियन कहते हैं ना कि उन पाँच मैचेस जीत गए हैं तो बड़ी बात तो स्वाभाविक है। अभी यहाँ पर ये आज का मैच अगर अभी ऑस्ट्रेलिया हार जाए तो अभी देखिए बातें करना भी बंद हो जाएगा। जब आदमी जीतता है तो बड़ी बड़ी बातें भी करता है, तो इसलिए इंडिया मतलब इन बातों पर ध्यान नहीं रखना है कि वो क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे हैं।
हम्म।
हमें इस समय क्रिकेट पे फोकस करना है। अभी मैच काफ़ी लंबा है, साठ गेंदें मेरे पास में उतनी ज़्यादा गेंदें हैं। हमारे बॉलर्स अगर चाहेंगे तो और परेशान करेंगे अगर ऑस्ट्रेलियंस को, और स्पिनर्स को वो अच्छा खेल नहीं पाते हैं, ये आपको पता है, और वो दबाने की पूरी कोशिश करेंगे कि जो है कहीं ना कहीं से विकेट उनका मिले, उनके दो तीन बैट्समैन आउट हों, और देखिएगा फिर टीम उनकी धराशायी हो जाएगी।
बिल्कुल। बिल्कुल ठीक है संजय जी और प्रदीप जी, धन्यवाद इस चर्चा में हमारे साथ जुड़ने के लिए। लेकिन एक आखिरी चीज, हाउस द जोश, कैसा है जोश आप में?
नहीं नहीं, जोश तो है मैडम, मैच अभी अब यहाँ से फ्री होते हैं, अभी जा करके दे, देखना है, घर से कई फोन आ चुके हैं कि आइए मैच देखने के लिए, तो मैच में जोश जोश नहीं खत्म होता, मतलब क्रिकेटर है ये तो प्रोफेशनल है, इसमें जोश तो है, जब तक ये मैच खत्म नहीं हो जाएगा जब तक जोश के साथ देखना है।
बिल्कुल सही कहा। प्रदीप वर्मा जी, क्या प्लान है यहाँ से जाने के बाद आपका?
देखिए, मैं तो अभी मैच के लिए काफ़ी लोग निराश हैं, मगर मैं तो यही प्लान में है कि अंदर से जो ईश्वर से यही प्रार्थना है कि आज इंडिया जो है जीतेगी, क्योंकि लो टारगेट है तो लो टारगेट में काफ़ी लोग परेशान हो रहे हैं कि बहुत से मैं देख रहा था, अभी भी मैं यहाँ पर आया तो देख रहा था कि लोग परेशान थे, कह रहा था कि ये लग रहा है टीम जा रही, उनको ही नहीं पता।
बिल्कुल। नहीं बिल्कुल प्रदीप जी, परेशान तो मैं भी थी, लेकिन अब आप लोग की बातों को सुन के मुझे भी थोड़ा हाँ सेटिस्फैक्शन लग रहा है कि नहीं जीत सकती है इंडिया।
क्योंकि देखिए हम लोगों ने कई मैचेस खेल, देखिए
एक और विकेट हो गया, देखिए ओपन एंडिंग करते करते एक और विकेट हो गया, और ये विकेट कितना बड़ा है मैं फिर पूछना चाहूँगी आपसे।
इसमें ये देखिए, एक चीज़ ये देखिए, चालीस रनों में ग्यारह रन तो बल्ले से नहीं गए। चालीस रन जो बने हैं, इसमें ग्यारह रन जो है एक्स्ट्रा गए हैं।
बिल्कुल, तो देखिए रिचल, जिनका विकेट हम मांग रहे थे, जिनके विकेट की दरकार थी प्रदीप जी, उनका विकेट चला गया है और बुमराह ने ये विकेट लिया है प्रदीप जी।
देखिए मैंने अभी आपसे ये कहा नहीं था कि जो है इंडिया के बॉलर जो हमारे एक्सपीरियंस बॉलर हैं, बुमराह हैं, शमी हैं, ये कहीं ना कहीं से चेंजेस करेंगे।
बिल्कुल।
लास्ट मोमेंट तक देखना है। 240 रन बहुत होते हैं टीम को जिताने के लिए। 240 60 गेंदें मेरे पास में ज्यादा हैं। अभी भी हम कह रहे हैं कि आखिरी तक आप देखिएगा, सफलताएँ जरूर मिलेगी। जीतेगा भाई जीतेगा, इंडिया जीतेगा।
बिल्कुल इंडिया जीतेगा। धन्यवाद आप दोनों का हमारे साथ स्टूडियो में आकर के तमाम सवालों और तमाम जो जनता का डर था उसको दूर करने के लिए धन्यवाद आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो देखिए अब ऑस्ट्रेलिया अपनी जो बल्लेबाजी है वो कर रहा है, लेकिन जिस तरीके से टीम इंडिया को स्ट्रगल करना पड़ा था उससे कहीं ज्यादा स्ट्रगल अभी ऑस्ट्रेलियाई टीम करती हुई नजर आ रही है, क्योंकि दो विकेट ऑस्ट्रेलिया के गिर चुके हैं। जी हाँ, जिन विकेट की दरकार थी वो विकेट बुमराह और मोहम्मद शमी ने मिलकर लिया है, यानी कि अब ऑस्ट्रेलियाई टीम पर सीधा सीधा एक प्रेशर बन चुका है। अब इस प्रेशर से कैसे निकलती है ऑस्ट्रेलियाई टीम, ये देखना बेहद दिलचस्प होगा। फिलहाल मैच जारी है और लगातार भारतीय गेंदबाज अपना कमाल कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों के ऊपर दबाव बनाने का पूरा पूरा काम भारतीय गेंदबाज कर रहे हैं। खबरों का सिलसिला यूँ ही जारी रहेगा। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime tv.